Ayurved Samadhan में आपका स्वागत है। दोस्तों, आप आज ही हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। आज हम आपको पाइल्स को ठीक करने के नायाब और घरेलू नुस्खे बताने जा रहे हैं। दरअसल बवासीर का उपचार करना है तो सबसे पहले कब्ज दूर करें, फिर रोग का उपचार शुरू करें, अन्यथा कोई लाभ नहीं होगा। जब तक मल नरम होकर सरलता से गुदा द्वारा बाहर नहीं निकलेगा, बवासीर में आराम नहीं हो सकता। एलोपैथिक चिकित्सा में इन मस्सों का इलाज ऑपरेशन है। खुजली वाले या पीड़ादायक बवासीर के लिए चिकित्सक क्रीम अथवा ग्लिसरीन की बत्ती आदि का सुझाव देते हैं। बवासीर के मस्सों का एक इलाज उन्हें सुखा देना भी है। इसके लिए विशेष प्रकार के इंजेक्शन दिए जाते हैं। स्थायी रूप से बाहर निकले मस्सों को ऑपरेशन द्वारा भी निकाला जाता है। पेट के रोगों के उपचार के लिए हमने छाछ के संबंध में कुछ सुझाव दिए हैं। बवासीर को जड़ से नष्ट करने के लिए छाछ बहुत ही सरलतम और सर्वोत्तम उपाय है। दोपहर के भोजन के बाद पिसी हुई अजवाइन का थोड़ा सा चूर्ण सेंधा नमक छाछ में मिलाकर पीने से बवासीर में लाभ होता है। कब्ज के रोगी को यदि अंजीर खिलाई जाए तो उसकी कब्ज दूर होती है। दो तीन अंजीर गर्म पानी में भली प्रकार धोकर रात को कांच के बर्तन में भिगोकर रख दीजिए। प्रातःकाल उन्हें मसलकर खाने और उसका पानी पीने से धीरे धीरे कब्ज दूर होना आरंभ हो जाती है। दो तीन सप्ताह तक अंजीर का प्रयोग करने से कब्ज में आशातीत प्रभाव होता है। जामुन खूनी बवासीर के लिए बहुत प्रभावी औषधि है। प्रातःकाल नमक के साथ लगातार दो तीन मास तक जामुन खाने से खूनी बवासीर ठीक हो जाती है। जब तक मौसम में जामुन मिलते रहें तब तक बवासीर के रोगी इनका सेवन करते रहें। यदि ताज़ा जामुन शहद के साथ खाया जाए तो खूनी बवासीर में शीघ्र लाभ होता है। छोटे नींबू के दो टुकड़े करके बीज निकालकर और उस पर काला नमक छिड़ककर धीरे धीरे चूसने से खूनी बवासीर में लाभ होता है। नींबू के रस में रक्त प्रवाह रोकने की शक्ति होती है। नमक में मैग्नीशियम सल्फेट होने के कारण रक्त बंद होने और शौच खुलकर आने में सहायता मिलती है। इस प्रकार मस्से धीरे धीरे स्वयं सिकुड़कर ठीक हो जाते हैं। पपीता चूंकि पेट के रोगों के लिए लाभदायक माना जाता है, इसलिए बवासीर के रोगी यदि इसका सेवन करते रहें तो उन्हें इससे काफी लाभ मिलेगा। कच्चे पपीते में पाचक रसों में वृद्धि करने की क्षमता होती है और पेट में पड़ी हुई बेकार की श्लेष्मा भी नष्ट हो जाती है। ये श्लेष्मा आंतों में बेचैनी पैदा करती है। इसके अतिरिक्त पका हुआ पपीता नियमित रूप से खाने से पुरानी कब्ज भी दूर हो जाती है। इससे खूनी बवासीर ठीक होने में अधिक समय नहीं लगता। प्याज का उपयोग बवासीर के रोगी के लिए गुणकारी सिद्ध होता है। जायफल को देशी घी में भूनकर पीसें और उसका चूर्ण बना लें। इस चूर्ण को दो या तीन कप आटे में मिलाकर थोड़े से घी में अच्छी प्रकार भून लें। स्वाद के अनुसार बूरा मिला लें। प्रातःकाल खाली पेट एक चम्मच चूर्ण का सेवन करने से बवासीर में लाभ होता है। दोस्तों, Ayurved Samadhan जीवन जीने की एक पद्धति है। इसमें बताए गए नुस्खे वैद्यों की राय के मुताबिक होते हैं। जीवन को निरोग बनाने के लिए सब्सक्राइब, लाइक और शेयर कीजिए Ayurved Samadhan.